बिग बॉस वीकेंड का वार। नहीं नहीं, वीकेंड का वार तो था ही नहीं। सलमान सर तो कल आएँगे और सलमान सर आएँगे तो कल क्लास लगाएँगे अविनाश और किसकी? दिग्विजय राठी की। इनसे जीन्स फड़वा रहे हैं सलमान सर कि जीन्स फाड़ के दिखाओ तुम। तुम एक जीन्स तो फाड़ नहीं पा रहे तुम आदमी फाड़ने की बातें कर रहे हो। कुछ भी, बिना लॉजिक के बस मुँह से बोल देना है, करना तो है नहीं कुछ भी। इस तरीके की क्लास लगाते हुए सलमान सर नज़र आ रहे हैं, जो कि सही भी है कि ये आदमी फाड़ रहे थे उस दिन टास्क के दौरान। और भैया इनसे एक जीन्स तो फट ही नहीं रही है। चलिए बात करते हैं आज के एपिसोड की। आज का एपिसोड मुझे थोड़ा सा बोरिंग सा लगा, मुझे नहीं मज़ा आया आज के एपिसोड में, कुछ भी नहीं था। मतलब हाँ ऑडियंस को ना वो लड़ाई झगड़े चिल्लम चिल्ली चाहिए होती है, और शायद मैं भी उसी ऑडियंस में से एक हूँ, तो चाहिए होती है वो लड़ाई झगड़े। और आज के एपिसोड में ऐसा कुछ था नहीं। हाँ फन था थोड़ा सा, अविनाश ने मज़े लिए, सारा और अरफीन, नहीं अरफीन कहाँ से आ गया, अरफीन तो अविनाश के अंदर आया हुआ था। हाँ अरफीन अविनाश के अंदर आया हुआ था। ये सारी चीज़ें दिख रही थी हमें। चलिए बात करते हैं आज के एपिसोड की। ये लास्ट वाला जो टॉपिक था, जिस तरीके से चाहत समझाने की ट्राई कर रही थी रजत दलाल को कि रजत तुमने गलत किया है, तुम इस बात को एक्सेप्ट करो और कशिश से जाके बात करो, वो ये कहना चाहती थी। लेकिन रजत इस बात को एक्सेप्ट ही नहीं करना चाहता था कि रजत ने कुछ गलत किया है। दरअसल बिग बॉस ना टाइम गॉड होने के नाते रजत के हाथ में पावर देते हैं कि जो नॉमिनेटेड कंटेस्टेंट है उनमें से आप एक को बचा लो, बाकी जो सारे के सारे हैं वो नॉमिनेटेड रहेंगे। मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि बिग बॉस ने रजत को क्यों नहीं कहा बचाने के लिए कि रजत तुम भी बचते हो, रजत को भी बचा लेना चाहिए था। अभी वहाँ पे विवियन होता है तो बिग बॉस तुरंत कहते हैं कि विवियन आप तो टाइम गॉड हो तो आप तो सेफ हो गए। लेकिन इस बार रजत के साथ ऐसी आ, ऐसी चीज़ नहीं कही गई है और रजत के हाथ में पावर दी गई कि आप, मुझे लगता है कि पावर ये था या फिर ये था कि रजत किसके अगेंस्ट बोलता है, या फिर जब वो बचाए, जब एक को बचाएगा और बाकी सबको नॉमिनेट करेगा तो उनके लिए क्या बातें वो बोलता है, और जब उनके लिए वो अलग सी कुछ बोलेगा, चीज़ें उल्टी चीज़ें बोलेगा, तो वो लोग रजत के अगेंस्ट जाके खड़े हो जाएँगे। पहले आपको बता दें कि जो नॉमिनेटेड कंटेस्टेंट हैं वो कौन-कौन से हैं। उसमें करणवीर मेहरा हैं, कशिश हैं, दिग्विजय हैं, चुम, बग्गा, श्रुतिका और रजत, ये लोग हैं। अब दिग्विजय को तो उसने बचा लिया ये कह के कि भाई अगर मैं देखने जाऊँ इन सारे में से तो दिग्विजय मेरी प्रायोरिटी है और मैं दिग्विजय को अपनी प्रायोरिटी मानता हूँ, तो मैं सबसे पहले दिग्विजय को बचाऊंगा। हालांकि उसने ये लास्ट में कहा। चुम को उसने क्या कहा कि चुम तुम्हारे साथ तो मेरी कोई बात ही नहीं होती और तुम घर में बहुत अच्छी हो, तो मैं क्योंकि दिग्विजय मेरी प्रायोरिटी है तो इसलिए मैं तुमको नहीं बचा पाऊँगा और मैं दिग्विजय को बचाऊंगा। तो चुम को उसने ये कहते हुए नॉमिनेट कर दिया। करणवीर को उसने कहा कि ये घर के अंदर कोई काम नहीं करते हैं, काम इन द सेंस कि किसी भी मामले में ये पढ़ते नहीं हैं, कोई इनका ओपिनियन नहीं होता है। शिल्पा को सपोर्ट करने की बात कर रहे थे, लेकिन जब बारी आई तो किसी को भी सपोर्ट नहीं किया। ये ये करते हुए नज़र आ रहे थे। बेसिकली ये कहें कि ये तिल्ली मारते हैं घर के अंदर, ऐसा रजत का कहना था करणवीर को लेके, और फिर उसने नॉमिनेट किया। हालाँकि ऑलरेडी करण नॉमिनेटेड ही थे। बग्गा को उसने नॉमिनेट किया कि भाई इनका योगदान ज़ीरो के बराबर है, ये कुछ भी नहीं करते, कोई मुद्दा नहीं है इनके इर्द गिर्द, इनका कोई ओपिनियन नहीं है, ये कर क्या रहे हैं शो के अंदर कोई नहीं जानता है। लेकिन हाँ, बग्गा जी अभी भी ऐसा लग रहा है कि रहने वाले हैं शो के अंदर। श्रुतिका को उसने नॉमिनेट किया और श्रुतिका को नॉमिनेट करने का रीज़न बड़ा सही था रजत का, मुझे ये पसंद नहीं है, मैं इसको पसंद नहीं करता। <laughs> अरे भाई कोई तो बात होगी, लॉजिक तो बताओ उसके पीछे का कि क्यों नहीं पसंद करते। लेकिन उसने कहा कि मैं इसे पसंद ही नहीं करता। श्रुतिका कह रही है मैं पूछना चाहती हूँ कि तुम मुझे क्यों नहीं पसंद करते हो, वो मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन मैं तुम्हें पसंद नहीं करता। करण ने भी पूछा कि भाई बता दे कि क्यों नहीं पसंद करता तो श्रुतिका को, लेकिन उसने बताया नहीं। फिर उसने कशिश को जब नॉमिनेट किया तो उसने जो बातें बोली क्या वो वाकई में सही थी बातें? कशिश को नॉमिनेट करते हुए रज, रजत ने ये कहा कि शिल्पा के साथ बैठती है, पूरे टाइम शिल्पा के साथ बैठी रहती है, लेकिन जब उस दिन टास्क हो रहा था टाइम गॉड का तो ये अचानक से मुझे सपोर्ट करने लग गई। जो जिसके साथ ये लड़की बैठती है अगर ये उसकी नहीं हुई तो ये मेरी क्या होगी। मैं यहाँ पे ये कहना चाहती हूँ कि मुझे लग रहा है कि कशिश ने शिल्पा के साथ अगर टाइम स्पेंड किया है तो मैं भी कई बारी लाइव फीड देख लेती हूँ या फिर जो क्लिप्स होती हैं वो देख लेती हूँ, उसमें मुझे रजत के साथ भी बैठी हुई वो नज़र आती है। और जिस तरीके से बाद में वो चाहत से कह रही थी कि यार मैं तो उससे ज़्यादा, शिल्पा से ज़्यादा टाइम रजत के साथ स्पेंड करती हूँ, तो वो टाइम स्पेंड करती है रजत के साथ। अब रजत को पता नहीं क्यों ये बात लगी कि कशिश जो है पलट सकती है अपनी ही चीज़ों से। मतलब मुझे खुद ये बात समझ में नहीं आई, जबकि मैंने जहाँ से देखा मुझे यही नज़र आया कि उस लड़की ने वाकई में बहुत सारे एफर्ट्स डाले थे टाइम गॉड बनाने के लिए रजत को। ये बात और है कि रजत जाके ऊपर बैठ गया था तो वहाँ से उसकी बास्केट में से कोई निकाल नहीं पा रहा था, ये बात अलग है। लेकिन कशिश ने मेहनत बहुत की थी। कशिश और दिग्विजय दो ही लोग तो थे जो रजत की साइड थे, बाकी करण तो कभी दो पैकेट इधर डाल रहा था, दो पैकेट उधर डाल रहा था, और बाकी जो घर के सारे कंटेस्टेंट हैं वो शिल्पा को सपोर्ट कर रहे थे। तो सिर्फ दो कंटेस्टेंट थे, कशिश और दिग्विजय। तो उसमें कशिश ने बहुत मेहनत की और वाकई में उसने जाके लड़ाई ली उन लोगों से, श्रुतिका से वो जाके लड़ी और बाकी उधर जाके वो खूब लड़ी। चाहत ने जैसा कि कहा कि उसने अपने नाखून तक तुड़वा लिए, लेकिन रजत को पता नहीं क्यों ऐसा लगा कि कशिश पलट जाएगी। देखो जब पलटेगी तब पलटेगी, अभी तो वो तुम्हारे साथ थी। तो मुझे लगता है कि रजत को ऐसा नहीं करना चाहिए था, रजत यहाँ पे गलत था। रजत को कशिश को नॉमिनेट करता वो ठीक है, क्योंकि उसकी प्रायोरिटी दिग्विजय है तो ठीक है उसने दिग्विजय को सेव किया, लेकिन एटलीस्ट वो जो रीज़न दे रहा था ना, वो रीज़न कुछ और भी हो सकता था। और वही बात चाहत समझाना भी चाह रही थी रजत को कि रजत तुम समझो इस बात को कि तुमने जो रीज़न दिया है रीज़न में प्रॉब्लम है। और कशिश उसके बाद काफ़ी ज़्यादा हर्ट हुई और उसका हर्ट होना बनता भी था, उसका हर्ट होना बनता भी था, क्योंकि वो वाकई में रजत को टाइम गॉड बनाना चाहती थी।
तो इस तरीके की चीज़ें नज़र तो आई हमें। वैसे कशिश के लिए आज एक नैरेटिव भी सेट किया गया और जब रवि किशन घर के अंदर आए तो उन्होंने कहा कि ये जब देखो अंग्रेजी झाड़ती रहती हैं, अंग्रेजी में ही बात करती हैं और जो अंग्रेजी की बातें तो करती ही करती हैं, ये जो बिना लॉजिक की बातें करती हैं वो भी करती हैं, इनकी एक बात में लॉजिक नहीं होता है। मुझे ये बात तो समझ में नहीं आई कि ये क्या कशिश को डिमोटिवेट करने के लिए था कि कशिश की बातों में लॉजिक नहीं होता, बल्कि मैं तो देखती हूँ कि कई बार कशिश काफ़ी पॉइंट ऑफ उसका पॉइंट ऑफ व्यू उसका बड़ा क्लियर होता है। मैंने उसको बहुत कम देखा है कि वो बिना लॉजिक की बातें कर रही है, वो अक्सर लॉजिक की ही बातें कर रही होती है। हाँ, वो लड़कों को ताड़ने वाली चीज़ें एक अलग मैटर है, लेकिन वो मुझे नहीं दिखती है इतनी बेकार। आपको बग्गा को घर के अंदर रहना रखना है, कशिश को बाहर करना है, तो वो एक अलग बात है। लेकिन अगर कशिश को ये बोला जा रहा है कि वो लॉजिक नहीं है उसकी बात में, फिर आज रजत ने भी उसका सपोर्ट नहीं किया, तो मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि कशिश का पत्ता कट सकता है वीकेंड के वार पे, है ना। कशिश बाहर जा सकती है, जबकि मुझे कशिश ठीक लगती है, अच्छी लड़की लगती है, समझदार भी लगती है और अपने पॉइंट ऑफ व्यू को बड़ी क्लियरली वो रखती भी है और बहुत आउटस्पोकन भी है वो। तो ये सारी चीज़ें हमें समझ में आई। वहीं विवियन और चुम के बीच में एक नकली वाली फाइट हुई, जहाँ पे विवियन का ये कहना था कि भाई चुम तुम ना मेरे से लड़ा करो ताकि ये कम से कम ये लड़की मेरे पीछे नहीं पड़ेगी, क्योंकि विवियन ये भी कह रहे थे रवि किशन के आगे कि सर आप जब से बोल के गए हो कि हम दोनों की जो तू तू मैं मैं है वो पसंद आती है, तो ये मेरे पीछे ही पड़ गई है। तो देखो ये बात कहीं ना कहीं मैंने भी नोटिस करी थी कि चाहत ज़्यादा आजकल विवियन के इर्द गिर्द घूमती है और उसको छेड़ती रहती है। तो देखो वो हमें अच्छा ही लगता है, मैं ये नहीं कहूँगी कि वो बुरा लगता है, अच्छा ही लगता है वो, इतना बुरा नहीं लगता है। जो विवियन दिन भर सड़ू बन के रहता है, इसी बहाने थोड़ी, भले वो सड़ू बन के रहता है वो अलग बात है, लेकिन चाहत की वजह से लोग थोड़ा बहुत हंस लेते हैं। लेकिन बहुत लोग उसको इरिटेटिंग भी बोलते हैं कि चाहत इरिटेट कर रही है, बल्कि मुझे वो कहीं से इरिटेटिंग नहीं लगती है, तो मुझे उसका नोकझोंक सही लगता है। तो ये वाली चीज़ें हुई। फिर रवि किशन ने एक करणवीर से तो बात ही नहीं करी। हाँ, ये चीज़ बड़ी सोचने वाली थी कि घर में हर एक बंदे के साथ रवि किशन ने बात करी है, लेकिन करणवीर से कोई बात नहीं की गई है। ये बहुत सोचने वाली बात है। और करणवीर से बात नहीं करने का कारण क्या हो सकता है कि करणवीर शो में इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, सर करणवीर किसी भी मुद्दे में नहीं घुस रहे, इसलिए उनसे बात नहीं की जा रही है। लेकिन हाँ, फुल्ली इग्नोर किया गया है करणवीर को। अब करणवीर को इस बात से फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता है, आज तो नहीं दिखा फ़र्क पड़ता हुआ। अब कल के एपिसोड में देखते हैं कि सलमान सर किस तरीके से हैंडल करते हैं चीज़ों को, वो बहुत देखने वाली चीज़ होगी। एलिस को ये कहा गया कि भाई आपका तो कंट्रीब्यूशन जीरो है, क्या कर रही हैं आप इस घर के अंदर, आप अपना ओपिनियन क्यों नहीं रख रही हैं? तो एलिस कहती है हाँ सर मुझे पता है कि मेरा कंट्रीब्यूशन जीरो है, अब मैं आगे से ध्यान रखूंगी, अब मैं हंड्रेड परसेंट अपना देने की कोशिश करूँगी।
हाँ एलिस का कंट्रीब्यूशन ज़ीरो है। मुझे एलिस के साथ साथ ईशा भी ज़ीरो ही लगती है, क्योंकि वो बिचिंग करने के अलावा और कुछ नहीं करती है। शो के अंदर ईशा कर क्या रही है? दिन भर जब देखो करण के पीछे पड़ी रहती है, करण कर क्या रहा है घर के अंदर? ये करण कोनों में बात कर रहा होता है। करण के अंदर तो जरा सा भी बदलाव नहीं है। उसकी इतनी बेइज्जती की जाती है, उसको समझ में नहीं आता। यही करती रहती हैं ईशा घर के अंदर। और इससे ज़्यादा मुझे और कुछ करती हुई नज़र नहीं आती हैं। जब देखो वो करण की चुगली कर रही होती है। करण के ही बारे में अगर करण, वो कल कह रही थी अविनाश और एलिस से बैठ के कि करणवीर घर में हो ना हो मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। उसके होने ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। भैया सबसे ज़्यादा फ़र्क आपको पड़ेगा। करणवीर घर से बाहर निकल जाएगा तो आप चुगली किसकी करेंगी ईशा? कैसी बातें कर रही हैं आप? कैसे आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा? पड़ेगा आपको फ़र्क। फिर चुगली किसकी करेंगी आप? तो आप चुगली कर रही हैं घर में बैठ के और कुछ नहीं कर रही हैं। मुझे नहीं नज़र आती ईशा भी बहुत अपना पॉइंट ऑफ़ व्यू रेज करती हुई। मुझे अविनाश स्ट्रांग लगता है, मैं सच्ची बताऊँ, अविनाश मुझे स्ट्रांग लगता है, वो लॉजिक वाली बात भी करता है। लेकिन ईशा और एलिस मुझे दोनों ही नहीं, मुझे समझ में नहीं आती। तो ये वाली चीज़ भी हमने देखी जहाँ पे एलिस को ये बोला गया कि आपका कंट्रीब्यूशन ज़ीरो है है ना? ईशा से हाँ बात की गई कि ईशा अपने दो नाम रखे हैं, एक का नाम नपती रखा और एक का नाम शुतुरमुर्ग रखा है। तो वो भी मेरे को थोड़ा सा अजीब सा लगा कि शुतुरमुर्ग की तरह ये मेरे इर्द गिर्द मुद्दा बना रही थी। भाई उसने एक मुद्दा बनाया और उसमें उसने आपकी उतार दी थी ईशा। आपकी शक्ल देखने लायक थी जिस दिन कशिश आपसे बात कर रही थी कि तुम्हारे अंदर है क्या कि मैं तुमसे इनसिक्योर होंगी, जलूँगी। आपकी शक्ल देखने लायक थी। एक्चुअली इनसिक्योर आप हो रही थी, कशिश नहीं हो रही थी। तो आप अकेले में कोने में बैठ के शुतुरमुर्ग बोल लीजिए, कोने में करणवीर करता है उसको बता दिया गया तो आप कह रही हैं कि वो कोने में बात करता है। एक्चुअली कोने में आप भी बात करती हैं, बस आपकी बात लोगों को दिखाई नहीं जा रही है। जिस दिन दिखा दी जाएगी उस दिन सबको पता लग जाएगा कि आप भी कोने में बात करती हैं। ये वाली सारी चीज़ें हुई घर के अंदर। और चार लोगों के आगे कुछ मत बोला। अच्छा ये रजत और चाहत वाली बात जहाँ पे रजत चाहत दोनों एक दूसरे को देखो छेड़ते हुए तो रहते हैं भाई। रजत भी कुछ बोलता है, चाहत भी कुछ बोलती है। मुझे उनके ना उनके लड़ाई झगड़ों में ऐसा नहीं लगता है कि जहाँ पे रजत भी सीरियस हो रहा है, रजत भी वहाँ पे सीरियस नहीं ही हो रहा होता है, वो भी चाहत से थोड़ा सा फ्रेंडली रहता है और वो चीज़ मुझे काफ़ी सही लगती है। हालांकि चाहत वहाँ पे बोल रही थी कि बहुत सारी चीज़ें बोल रही थी, एक सेकेंड मैंने लिखा कहाँ पे है यार, पहले मैं उसके बारे में बात कर लेती हूँ। स्लीपिंग बग्गा से लाफिंग बग्गा हो गया, हाँ ऐसा भी किसी ने कहा था। करण ने कहा था कि चलो बढ़िया है, कम से कम ये अगर मेरे ऊपर ताने मारता है, मेरे ऊपर शेरो शायरी करता है, तो ये स्लीपिंग बग्गा से लाफिंग बग्गा तो हो गया, कम से कम अब हंसता हुआ तो नजर आता है। कर्मों का फल, हाँ ऐसा कर्मों का फल, रजत ने कहा कि तुम्हें कर्मों के फल मिले हैं, वो जो करंट वाला टास्क था उस दौरान पे वहाँ पे चाहत कहता है बकवास मत कर यार, बकवास क्यों कर रहा है, यहाँ बैठी तुम्हारे भी कर्मों का फल है। तो वो कहती है कि तुम्हारे भी बुरे कर्मों का फल है जो तुम ट्विटर पे ट्रेंड कर रहे थे, ऐसा चाहत ने कहा। फिर कहती है कि मैं लंच नहीं बनाऊंगी क्योंकि लंच की ड्यूटी चाहत की है, और वो कहती है कि मैं लंच नहीं बनाऊंगी।
तो ये कहता है कि ठीक है, फिर बेड पे तुम सो के दिखा दियो। अब ये बेड पे सोने वाला मामला जो बाहर बेड पे वो सोती है, शायद उसकी बात कर रहा था रजत वहाँ पे। जानवरों की तरह, जाहिलों की तरह नहीं बनाऊँगी खाना, नहीं बनेगा खाना तो नहीं बनेगा। बेड, प्यार से बात करोगे तो प्यार से बात करोगे तो प्यार से बात करूँगी, नहीं बात करोगे तो उसने कहा ना भैंस की पूंछ। <laughs> चाहत की ड्यूटी थी। ईशा तो करण के पीछे ही पड़ी हुई है। हाँ तो ये वाली सारी बातें हमें देखने को मिली जहाँ पे ये दोनों की तू तू मैं मैं चालू हुई थी और आज पता नहीं क्या हुआ था भाई करण और करण मैं कह रही हूँ, रजत और चाह, चाहत के बीच में कि आज ये लड़ ही रहे थे। लेकिन वो कशिश वाले मैटर में मैं कहना चाहूँगी कि रजत तुम नॉमिनेट कर रहे थे, ठीक था, लेकिन तुम्हारा जो ओपिनियन था, जो तुमने कहा रजत कशिश को लेकर के, वो मुझे भी सही नहीं लगा और वो चाहत को भी सही नहीं लगा। और चाहत वही समझाने की तुमको ट्राई कर रही थी कि रजत तुम इस बात को समझो कि कशिश ने तुम्हारा साथ दिया था। जब वार्डन हम दोनों बने थे तो कशिश ने भी कहा था कि शिल्पा और रजत में से ही किसी एक को टाइम गॉड बनना चाहिए था। तो कशिश वहाँ पे तुम्हारे लिए लड़ रही थी, खेल रही थी और ये सच था और ये हम सबने भी देखा था, हम सबने भी तारीफ़ करी थी कि भाई कशिश बंदी तो है कि लड़ भिड़ रही है वो सबके साथ। ये वाली सारी चीज़ हमें नज़र आई। श्रुतिका को कहा गया कि श्रुतिका क्या कर रही हैं आप? आप तो सब जगह हैं, आपको तो पॉलिटिशियन होना चाहिए, आप इधर भी हैं उधर भी हैं। बग्गा से कंपेयर करते हुए कहा गया कि बग्गा इतनी तो आ, इतनी तो पॉलिटिशियन होके भी आप प्लानिंग प्लॉटिंग नहीं करते जितनी कि श्रुतिका कर रही है। श्रुतिका से सीखिए आप कि कैसे सारे मुद्दे में घुसते हैं। और वाकई में श्रुतिका तुम स्टार्टिंग में एंटरटेनिंग थी, हमें लगा कि चलो ठीक है तुम्हारा एक स्वीट सा साइड है, जो साइड अब बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, अब वो तुम स्वीट कभी लगती ही नहीं हो। फिर तुम बीच में अपने लिए स्टैंड लिए रही थी विवियन के अगेंस्ट, वो भी हमें काफ़ी अच्छा लगा कि वाह यार इस लड़की के अंदर दम है कि इसने स्टैंड लिया। तुम अविनाश से भी लड़ी, विवियन से भी लड़ी, वो हमें अच्छा लगा। लेकिन अब तुम बिना बात के जब लड़ती हो ना तो वो बहुत अजीब सा लगता है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग कहेंगे कि नहीं श्रुतिका इंडिविजुअल खेल रही है। भाई श्रुतिका कहीं की भी नहीं, ना इधर की है ना उधर की है। अभी वो पता नहीं कहाँ है श्रुतिका, और वो वाकई में अपना हर मुद्दे में घुसती है। चाहत भी ये चीज़ नोटिस कर रही है कि भाई तुम्हारे हर मुद्दे में घुसना होता है, कहीं तो रुक जाओ। तो श्रुतिका आजकल हर मुद्दे में घुस रही है और इसकी वजह से कहीं ऐसा ना हो कि इस बार वीकेंड के बार पे उसकी भी क्लास लगे कि श्रुतिका आप कर क्या रही हैं, कि ठीक है बोलना अच्छी बात है, अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखना अच्छी बात है, लेकिन इतना भी नहीं कि ओवर ही लगे। और आजकल ओवर लग रहा है श्रुतिका का, मुझे तो लग रहा है भाई, अगर आप में से किसी को लग रहा हो तो प्लीज़ कमेंट करके बता देना। चुम को, चुम की तारीफ़ की गई है ना, रवि किशन ने चुम की तारीफ़ की कि भाई चुम आपने तो कहा कि मैं किचन छोड़ दूंगा, मैं किचन में काम नहीं करूंगा, और वाकई में आपने जो किचन छोड़ा और जो आप मैदान में उतरी हैं, आपने सबकी बजा दी, बजा दी इन the sense कि सबका अच्छा किया सबके साथ। तो वाकई में चुम का गेम काफ़ी शार्प दिख रहा है और जिस तरीके से उसने Karan को गिल्ट ट्रिप में भेजा वो भी बड़ी क्लियरली हमें नज़र आ रहा है। अब करण क्यों गया गिल्ट ट्रिप पे, क्या पता उसकी बॉन्डिंग चुम के साथ इतनी ज़्यादा है कि उसको चुम हर जगह सही ही लगती है, इसलिए वो गया। लेकिन हाँ चुम ने काफ़ी अच्छा किया, वो चाहत के साथ भी एक पंगा हुआ उसका, जो कि मेरे हिसाब से गलत था। बाकी लेकिन पंगा तो हुआ, चुम दिखी तो वहाँ पे। तो ये वाली चीज़ भी हमें आज आ, कल के एपिसोड में नज़र आई थी और आज भी नज़र आई। टॉइंग मैन जो है वो दिग्विजय राठी इस बार बने हुए हैं तो बधाई हो भाई दिग्विजय राठी आपको। आप टॉइंग मैन बन गए इस बार। तो ये वाली सारी चीज़ बिग बॉस ने कहा कि भैया हम अपने ही रूल तोड़ देंगे इस बार आपको वोटिंग ट्रेंड्स तक हम बता देंगे और वोटिंग ट्रेंड्स में जिसने आपको सेव किया है जिसको यानी कि दिग्विजय को आपने सेव किया है वो दिग्विजय ऑलरेडी टॉप टू में चल रहा था तो आपको सेव करने की ज़रूरत नहीं थी आप किसी और को सेव कर सकते थे लेकिन कोई बात नहीं। अच्छा किया रजत ने दिग्विजय को सेव किया, क्योंकि दिग्विजय और रजत की दोस्ती है तो वो चीज़ मुझे भी सही तो लगी ही आज के एपिसोड में। और क्या क्या बताया भाई, थोड़ा पढ़ने दो, चारों के आगे कुछ मत बोला कर। हाँ बाद में रजत ने कहा कि यार चारों के आगे मत कुछ बोला कर, चार के आगे बोलोगी तो मैं भी चार के आगे फिर जवाब दूँगा, अकेले में बात किया कर। तो ये चाहत और रजत की एक अच्छी वाली बॉन्डिंग नज़र आती है। शिल्पा कशिश के साथ बैठती है, डंके की चोट पर प्रायोरिटीज़ रखनी होती हैं। यार मैं अपना लिखा नहीं पढ़ पाती, बहुत बुरी आदत है यार, मेरे को थोड़ा ना क्लियर लिखना पड़ेगा। और बाकी हँसी मजाक हुआ है, घर के अंदर नाच गाने हुए हैं। एंटरटेनिंग था एपिसोड आज का, लेकिन मुझे थोड़ा बोरिंग भी लग रहा था। बग्गा सारा की तारीफ़ कर रहे थे। हाँ बग्गा से यही कराया जा सकता है अभी कि बग्गा शायद सारा की तारीफ। और बग्गा अब क्या हो गया है बग्गा को, उसे तो मज़ा ही आ गया अरफीन के जाने से। ऐसा लग रहा है जैसे बग्गा को खुशी मिल गई हो कि बहुत अच्छा हुआ अरफीन चला गया, अब तो मेरे मज़े हैं। चाहत को अविनाश के पीछे छोड़ देना चाहिए। अच्छा हाँ ये हुआ था पॉइंट जहाँ पे रवि किशन ने पूछा था चाहत का क्या करना चाहिए, तो कहती कि कहता है विपिन की इसको अविनाश के पीछे छोड़ देना चाहिए। और जो उसकी मिमिक्री थी अविनाश की, भाई ऑन पॉइंट थी बिल्कुल, मज़ा आता है अविनाश की मिमिक्री देख के, वो काफ़ी अच्छी मिमिक्री करता है वैसे वो। शो में आगे बढ़ने के लिए विवियन का नाम ले। अच्छा अच्छा, चाहत को ये बताया गया कि आगे कैसे बढ़ना होता है चाहत, तो शो में विवियन का नाम लेना ज़रूरी होता है ना, तभी आगे बढ़ सकते हैं। अब देखो विवियन का नाम, भाई विवियन शो में है तो विवियन का नाम तो लेगी ही, लेकिन भाई मुझे ऐसा नहीं लगता है कि विवियन का नाम वो इसलिए लेती है कि वो शो में आगे बढ़े। उसका देखो अपना है एक आ, हाँ ये बात अलग है कि वो विवियन को ही टीज़ करती है, क्योंकि विवियन शुरू से उसको टीज़ करता था। जब भी वो विवियन से बात करने जाती थी वो उससे उखड़ के बात करता था, तो अब वो उसको पता लग चुका है कि अब मुझे विवियन को कैसे हैंडल करना है, कैसे टैकल करना है, तो वो विवियन को उस अंदाज में करती है टैकल। ये चीज़ भी हमें नज़र आई। और एलिस के पास कोई मुद्दा नहीं है। बग्गा आप पॉलिटिशियन हैं, लेकिन आपको श्रुतिका से सीखना चाहिए, है ना, ये सारी चीज़ें। करण को तो बिल्कुल इग्नोर ही कर दिया, करण से कोई बात ही नहीं की। चारों के आगे कुछ बोलोगे तो मैं बोलूँगी।
तो ये रहा मेरे हिसाब से आज के एपिसोड का रिव्यू, जो कि थोड़ा अजीब सा था, मुझे भी थोड़ा बोरिंग बोरिंग सा लगा। और जब बोरिंग बोरिंग सा एपिसोड रहेगा तो हम रिव्यू में क्या ही बोलेंगे। अब बस कल के वीकेंड के बार का इंतज़ार है, जहाँ पे किस किस की क्लास लगती है ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। मुझे लगता है कि करणवीर की एक बार फिर से क्लास लगेगी, करणवीर के बारे में एक बार फिर से बात की जाएगी। चुम और चाहत की भी बात उठेगी, मुझे ऐसा लगता है कि चुम और चाहत के बीच में जो पंगा हुआ था, जो दांत से काटने वाली बात चुम क्लेम कर रही थी कि ईशा ने देखा है, तो मैं चाहती हूँ कि वीकेंड के बारे पे ये वाला मुद्दा उठाया जाए और दिखाई जाए वो क्लिप जहाँ पे चाहत ने चुम को काटा है, है ना। क्योंकि आज विवियन भी ये बात कह रहा था कि तुम तो काटती भी हो, तो वहाँ पे वो कहती है कि तुमने देखा था क्या। लेकिन जिस कॉन्फिडेंस के साथ विवियन कह रहा था उस इससे ऐसा लग रहा था कि वाकई में क्या चाहत ने काटा है। तो हम भी वो क्लिप देखना चाहते हैं भाई, क्योंकि हमने जिस टीवी में देखा अपने, तो हमें तो नहीं नजर आया कि चाहत ने उसको काटा है, लेकिन अगर काटा है तो प्लीज़ हमें भी दिखा दो ताकि हमें पता लग जाए कि चाहत ने क्या वाकई में चुम को काट लिया क्या। तो ये वाली चीज़ भी मुझे लगता है कि वीकेंड के बारे पे ज़रूर डिस्कस होगी, अगर सलमान सर उसको ज़रूरी समझेंगे तो डिस्कस करना, या मेकर्स ज़रूरी समझेंगे तो डिस्कस करना, ये वाली बातें सारी होंगी। और बाकी शिल्पा जी के गले में चोट लगी थी और ये वाली बात तो हो ही रही है कि दिग्विजय और अविनाश आप लोग क्या कर रहे हो, यहाँ रिश्ता बनाना और सिर्फ दुश्मनी वाला रिश्ता बनाना इतना इम्पोर्टेंट है क्या? अच्छे वाले रिश्ते भी बन सकते हैं। तो चलिए ये रहा मेरे हिसाब से आज के एपिसोड का रिव्यू। बाकी मैं मिलती हूँ कल के एपिसोड में। कल के एपिसोड इन द सेंस कि कल सुबह से फिर देखते हैं प्रोमोज वगैरह क्या आते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।